विद्यार्थियों, आपके बीच पहला क्वेश्चन है कि प्राकृतिक प्रदेशों को प्रभावित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण कारक है। आपके बीच ऑप्शन भी है, पहला ऑप्शन है जलवायु, दूसरा ऑप्शन है स्थल रूप, तीसरा ऑप्शन है मिट्टी, चौथा ऑप्शन है वनस्पति। विद्यार्थियों, ध्यान से क्वेश्चन को समझिए कि क्वेश्चन क्या कह रहा है कि प्राकृतिक प्रदेशों को प्रभावित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण कारक है। विद्यार्थियों, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी जो जलवायु है वो प्राकृतिक प्रदेशों को प्रभावित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण कारक है। ठीक है, यानी जलवायु इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसी कड़ी के भी थोड़ा सा आपको इस चीज़ में जानकारी देना चाहेंगे कि हर कंपटीशन में पूछे वाला एग्जाम नेशन में क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। तो आपको इसके विषय में जानकारी और देना चाहेंगे कि विद्यार्थियों ध्यान रखें कि प्राकृतिक प्रदेशों को प्रभावित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण कारक जलवायु है। जलवायु किसी स्थान के वातावरण की दशा को व्यक्त करने के लिए प्रयोग किया जाता है और यह शब्द मौसम के काफ़ी करीब है, पर जलवायु और मौसम में कुछ अंतर है। जलवायु बड़े भूखंडों के लिए बड़े कालखंड के लिए ही प्रयुक्त होता है, जबकि मौसम अपेक्षाकृत छोटे कालखंड के लिए छोटे स्थान के लिए प्रयुक्त होता है। विद्यार्थियों, इसी जानकारी के बीच नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। विद्यार्थियों, आपके दूसरा नंबर क्वेश्चन है कि विश्व का प्राकृतिक प्रदेशों में बांटने का प्रथम प्रयास किसने किया। आपके बीच ऑप्शन भी है, पहला ऑप्शन है हर्बर्टसन ने, दूसरा ऑप्शन है व्हिटली ने, तीसरा ऑप्शन है टेलर ने, चौथा ऑप्शन है हॉटसन ने। विद्यार्थियों, इसका क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत बार पूछा गया है कंपटीशन में। क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से समझिए कि विश्व का प्राकृतिक प्रदेशों में बांटने का प्रथम प्रयास किसने किया है। तो विद्यार्थियों, इसका राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी हर्बर्टसन ने। इसका राइट आंसर हो जाएगा हर्बर्टसन ने, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। आपको इसके विषय में थोड़ा सा और जानकारी देना चाहेंगे कि ध्यान रखिए कि विश्व का प्राकृतिक प्रदेशों में बांटने का प्रथम प्रयास हर्बर्टसन ने किया, यानी एंड्रयू जॉन हर्बर्टसन ब्रिटेन के प्रसिद्ध भूगोलवेत्ता थे। याद रखिएगा, पूछा जा सकता है कि हर्बर्टसन ने यानी कि ब्रिटेन के क्या थे, तो आप बता सकते हैं कि भूगोलवेत्ता थे। ये क्वेश्चन फंस सकता है। तो विद्यार्थियों, इसी कड़ी के बीच नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सभी क्वेश्चन मोस्ट एंड लाजवाब हैं। विद्यार्थियों, आपके तीसरा नंबर क्वेश्चन कि हर्बर्टसन के प्राकृतिक प्रदेशों के विभाजन का आधार था। आपके बीच ऑप्शन भी पहला ऑप्शन है प्राकृतिक वनस्पति, दूसरा ऑप्शन स्थल रूप, तीसरा ऑप्शन है जलवायु, चौथा ऑप्शन है वर्षा तथा वनस्पति। विद्यार्थियों, क्वेश्चन को ध्यान रखिए कि क्या क्वेश्चन कह रहा है कि हर्बर्टसन के प्राकृतिक प्रदेशों के विभाजन का आधार था। इसका राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी जो जलवायु जो है, जो जलवायु जो है हर्बर्टसन के प्राकृतिक प्रदेशों के विभाजन का क्या था, आधार था जलवायु। इसी क्वेश्चन के बीच नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर ले चलते हैं। सभी क्वेश्चन मोस्ट एंड लाजवाब है।
विद्यार्थियों, चौथा नंबर क्वेश्चन है कि किसी प्राकृतिक प्रदेश में समरूपता होती है। ssc 2010 में पूछा गया था, अभी सी I S F में पूछा गया था और जो है कि बी एस एफ में भी पूछा गया था क्वेश्चन। सभी कंपटीशन के लिए कारगर है क्वेश्चन, बहुत ही मोस्ट है। किसी प्राकृतिक प्रदेश में समरूपता होती है, आपके बीच ऑप्शन में जलवायु और प्राकृतिक वनस्पति की, जलवायु और व्यवसाय की, मृदा और जल निवास की, आर्थिक और प्रजातियों। विद्यार्थियों, क्वेश्चन क्या कह रहा है, किसी प्राकृतिक प्रदेश यानी समरूपता होती है जलवायु और प्राकृतिक वनस्पति की, जलवायु और व्यवसाय की, मृदा और जल निकास की, आर्थिक और प्रजातियों की। विद्यार्थियों, इसका राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी जलवायु और प्राकृतिक वनस्पति की। ठीक है, इसी कड़ी के भी थोड़ा सा आपको इसके बारे में जानकारी देना चाहेंगे कि विद्यार्थियों ध्यान रखें कि ऊंचाई में परिवर्तन के साथ जलवायु परिवर्तन होता है और जिसके कारण प्राकृतिक वनस्पति का स्वरूप बदलता है। वनस्पति का विकास तापमान और नमी पर निर्भर करता है। यह मिट्टी की मोटाई और ढलान जैसे कारकों पर भी निर्भर करता है और इसे तीन विस्तृत श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है, वन, घास, स्थल और झाड़ियाँ। विद्यार्थियों, क्वेश्चन बेहद ही अच्छा था। इसी कड़ी के भी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सभी क्वेश्चन मोस्ट एंड लाजवाब है, अच्छे से पढ़ लीजिएगा, अन्यथा क्वेश्चन पेपर का जो वर्गीकृत है बहुत ही टफेस्ट है। विद्यार्थियों, आपको इसकी पांचवा नंबर क्वेश्चन के सामान्यतः विश्व को कितने प्राकृतिक प्रदेशों में विभाजन या विभाजित किया गया है? आपके बीच ऑप्शन में पहला ऑप्शन है आठ, दस, ग्यारह और बारह। विद्यार्थियों, इसका राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी बारह जो है सामान्यतः विश्व को प्राकृतिक प्रदेशों में विभाजित किया गया है। तो आपके बीच इसी कड़ी के भी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। विद्यार्थी, छठा नंबर क्वेश्चन है कि किस प्राकृतिक प्रदेश को आलस्य का प्रदेश कहा जाता है? आपके बीच ऑप्शन में पहला ऑप्शन है विषुवतीय प्रदेश, दूसरा ऑप्शन सवाना प्रदेश, तीसरा ऑप्शन मानसूनी प्रदेश, चौथा ऑप्शन भूमध्य सागरीय प्रदेश। विद्यार्थियों, क्वेश्चन को ध्यान से समझे। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किस प्राकृतिक प्रदेश को आलस्य का प्रदेश कहा जाता है? इसका राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी विषुवतीय जो प्रदेश होता है, विषुवतीय प्रदेश प्राकृतिक प्रदेश को आलस्य का प्रदेश कहा जाता है। ठीक है, इसी कड़ी के बीच नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। विद्यार्थी, सातवां नंबर क्वेश्चन है कि विषुवतीय प्रदेश के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? ध्यान रखिएगा, बहुत बार क्वेश्चन में पूछा गया है। इस प्रदेश में वार्षिक वर्षा 200 सेंटीमीटर से अधिक होती है।
इस प्रदेश को शक्तिहीनता का प्रदेश कहा जाता है। इस प्रदेश में शीतोष्ण चक्रवाती वर्षा होती है। इस प्रदेश में सामान्यतः एक प्रजाति के वृक्ष पाए जाते हैं। क्वेश्चन को ध्यान से समझे, क्वेश्चन क्या कहना चाहता है कि विषुवतीय प्रदेश के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, यानी असत्य, सत्य नहीं है बल्कि असत्य है। तो इसका राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी केवल तीन और चार जो है हमारा सही है। ठीक है, यानी एक और दो नहीं सही है, यानी ये सब क्या है, एक और दो सत्य है, और दो और तीन ये भी जो है कि क्या है, सत्य है, दो और तीन ये भी सत्य है, केवल दो और चार यानी दो और चार ये भी सत्य है, यानी तीन और चार की बात कहा जाए तो ये क्या है, असत्य है। यानी इस प्रदेश में शीतोष्ण चक्रवाती वर्षा होती है और इस प्रदेश में सामान्यतः एक ही प्रजाति के वृक्ष पाए जाते हैं। ठीक है, इसी जानकारी के बीच चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विद्यार्थियों आठवां नंबर क्वेश्चन के विषुवतीय प्रदेश को अन्य किस नाम से जाना जाता है? आपके बीच ऑप्शन में पहला ऑप्शन है वृद्धिशील प्रदेश, दूसरा ऑप्शन है उद्यमशील प्रदेश, तीसरा ऑप्शन है क्षीणकारक प्रदेश, चौथा ऑप्शन है अवरुद्ध विकास का प्रदेश। विद्यार्थी क्वेश्चन को ध्यान से समझा जाए, क्वेश्चन क्या कह रहा है कि विषुवतीय प्रदेश को अन्य किस नाम से जाना जाता है। इसका राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी क्षीणकारक प्रदेश हमारा जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी क्वेश्चन के बीच चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सभी क्वेश्चन मोस्ट एंड लाजवाब हैं। विद्यार्थियों नौवां नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक प्रदेश सिनकोना के उत्पादन के दृष्टि से महत्वपूर्ण स्थान रखता है? आपके बीच ऑप्शन में सवाना प्रदेश, भूमध्य सागरीय प्रदेश, मानसूनी प्रदेश, विषुवतीय प्रदेश। विद्यार्थियों इसका राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी विषुवतीय प्रदेश जो है हमारा, विषुवतीय प्रदेश हमारा जो है क्या कह रहा है कि प्रदेश प्राकृतिक प्रदेश सिनकोना के उत्पादन के दृष्टि से महत्वपूर्ण स्थान रखता है। कौन? विषुवतीय प्रदेश। इसी जानकारी के बीच आपको थोड़ा सा और जानकारी देना चाहेंगे कि सिनकोना जिसे कहते हैं सिनकोना एक सदाबहार पादप है जो झाड़ी अथवा ऊंचे वृक्ष के रूप में उपजता है। यह रूबियसी कुल की वनस्पति है। इनकी छाल से कुनैन नामक औषधि प्राप्त की जाती है। कौन सी औषधि? कुनैन नामक, जो मलेरिया ज्वर की दवा है। याद रखिएगा, क्वेश्चन ही बेहद ही बहुत अच्छा है और नॉलेजफुल क्वेश्चन है, याद रखिएगा। इसी क्वेश्चन की तरफ लास्ट क्वेश्चन, मोस्ट क्वेश्चन और अंत क्वेश्चन है।
विद्यार्थियों, आपको दसवां नंबर क्वेश्चन है, किस प्रदेश में पूरे साल वर्षा होती है? आपके बीच ऑप्शन भी है, पहला ऑप्शन है भूमध्य सागरी, दूसरा ऑप्शन है विषुवतीय, तीसरा ऑप्शन है उष्णकटिबंधीय, चौथा ऑप्शन शीतोष्ण। क्वेश्चन क्या कह रहा है, किस प्रदेश में पूरे साल वर्षा होती है? इसकी राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी विषुवतीय जो है पूरे प्रदेश में पूरे साल वर्षा होती है। कहाँ? विषुवतीय प्रदेश में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। थोड़ा सा आपको और जानकारी देना चाहेंगे कि विषुवत रेखा भूमध्य रेखा भी कहते हैं, पर साल भर संवहनशील प्रकार की वर्षा होती है और विषुवत रेखा के माइनस पाँच डिग्री से दस डिग्री उत्तर और दक्षिण अक्षांश तक विस्तृत जलवायु को विषुवत रेखीय जलवायु प्रदेश कहा जाता है। और यहाँ दोपहर तक उमस भरा मौसम रहता है तथा दोपहर के बाद तीव्र वर्षा होती है। थोड़े समय तक वर्षा होने के पश्चात मौसम साफ और सुहावना हो जाता है। विषुवत रेखा पर वर्ष भर दिन रात बराबर होते हैं। इसी जानकारी के बीच मिलते हैं नेक्स्ट डे। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।